लहसुन के लिए एक ऐसा शानदार कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ जिससे मात्र पाँच दिन में आपकी लहसुन हरी भरी हो जाएगी, जड़ों का विकास बढ़िया होगा, पौधे में पीलापन नहीं आएगा, कंद का साइज बढ़िया बनेगा, lahsun ki ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। किसान भाइयों, इस समय पर लहसुन की फसल 30-35 दिन के आसपास हो चुकी है। किसानों को कई प्रकार की समस्याएं लहसुन की फसल में देखने को मिल रही है। lahsun ki ग्रोथ नहीं हो रही है, जड़ें कमज़ोर है, साथ ही लहसुन पीला पड़ रहा है। एक शानदार कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ जो कि मैं अपने खेत में प्रयोग कर रहा हूँ। किसान भाई भी इस कॉम्बिनेशन को अपना सकते हैं जिससे मात्र पाँच से सात दिन में आपको काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को अधिक से अधिक किसानों तक शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, हमारी ऊटी लहसुन में हम इस कॉम्बिनेशन को अपना रहे हैं जो कि करीबन दो महीने के आसपास या उससे भी ऊपर हो चुकी है। किसान भाइयों, पहली चीज़ हम ले रहे हैं कैल्शियम नाइट्रेट, जो कि एक प्रकार से कंद को बड़ा करने का काम करता है, कंद को मजबूत और चमकदार बनाता है। किसान भाइयों, इसी के साथ हम ले रहे हैं माइक्रोराइजिया। माइक्रोराइजिया एक प्रकार से जड़ों का विकास अच्छे से करता है। इसके रिजल्ट लहसुन में काफ़ी बढ़िया देखने को मिलते हैं। अगर लहसुन की जड़ें ज़मीन में गहराई तक जाएगी तो पौधे में पोषक तत्वों की कमी नहीं होगी, फसल एकदम हरी भरी रहेगी, पौधे में पीलापन नहीं आएगा, कंद का विकास बढ़िया देखने को मिलेगा। इन दो चीज़ों के साथ हम तीसरी चीज़ ले रहे हैं थोड़ा सा यूरिया, ताकि इन चीज़ों को आसानी से मिक्स कर सके। इसी के साथ हम ले रहे हैं अमीनो एसिड वाला एक कॉम्बिनेशन वाला खाद, जिसका भी प्रयोग हम लहसुन में करने जा रहे हैं, जिसमें भी कई प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि एक प्रकार से पौधे की ग्रोथ को बढ़ाते हैं, पौधे से पीलापन को दूर करते हैं और जड़ों का विकास बेहतर तरीके से करते हैं। इन सभी को मिक्स करने के बाद हम लहसुन में इस कॉम्बिनेशन का प्रयोग कर रहे हैं, जिससे आपको काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। किसान साथियों, इस समय पर क्या होता है कि लहसुन में कंद बनना शुरू हो जाता है। कंद बनते समय पौधे की जड़ों का विकास बढ़िया होना चाहिए, पौधे की जड़ों के पास ज़रूरी पोषक तत्वों की पूर्ति होना चाहिए, जिससे पौधा हरा भरा रहे, भोजन तेज़ी से बनाए, कंद का आकार बढ़े, पौधे की ग्रोथ अच्छी हो सके। तो इस कॉम्बिनेशन का प्रयोग हम लहसुन में कर रहे हैं। उसके बाद हम स्प्रिंकलर से पानी लगाने वाले हैं, जिससे पाँच से सात दिन में ही काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिलने वाला है। lahsun ki ग्रोथ अच्छी होगी, साथ ही जो ज़मीन में कंद बन रहा है वो भी बढ़िया तरीके से विकसित होगा। अगर आप भी lahsun ki kheti कर रहे हैं तो इस कॉम्बिनेशन को अपना सकते हैं। अलग-अलग कंडीशन के अनुसार फसल की अलग-अलग अवस्था में इन खादों का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप भी इस प्रकार से lahsun ki kheti करते हैं तो निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा मिलेगा। वीडियो अगर पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।